नमस्कार, AapKi Jan Adalat news से मैं हूं rajabhaiya_pal और आज AapKi Jan Adalat news के एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में हमारा मिशन 2024 लोकसभा का कार्य प्रारंभ हो चुका है। अच्छा, उनका जानेंगे। BK_jatav हमारे साथ जुड़ रहे हैं। स्वागत है हमारे साथ आपका।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी श्रोता बंधुओं का।
जी, आपका संक्षिप्त परिचय जानना चाहेंगे सर।
हाँ राजा भैया जी, मेरा परिचय ये है कि मेरा नाम है BK_jatav, मैं दतिया जिले का स्थायी निवासी हूँ और मैं वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में मैंने सिविल जज वर्ग दो की परीक्षा पास की थी, उसमें मेरा चयन हुआ। उन्नीस सौ तिरासी में मैंने छतरपुर जिले में पदभार ग्रहण किया और उसके बाद विभिन्न जिलों में न्यायाधीश के रूप में कार्य करते हुए मैंने मध्य प्रदेश में पैंतीस साल तक न्याय सेवा प्रदान की और उसके बाद जिला एवं सत्र न्यायाधीश रायसेन के पद पर से मैं उन्नीस सौ दो हज़ार पंद्रह में सेवानिवृत्त हुआ। उसके बाद मुझे उच्च न्यायालय ने पुनः पुनर्नियुक्ति दी तो भिंड में परिवार न्यायालय यानी प्रधान न्यायाधीश कुटुंब न्यायालय के पद पर नियुक्ति दी और दो हज़ार सत्रह तक मैंने भिंड में न्यायाधीश के रूप में कार्य करते हुए सेवानिवृत्ति प्राप्त की है और वर्तमान में मैं दतिया जिले की इंदरगढ़ तहसील में यहीं पर स्थायी रूप से निवास कर रहा हूँ।
जी, जैसा कि ऐसे चर्चा में आई है, सेवड़ा विधानसभा क्षेत्र के लोगों ने बताया है कि आप भी भिंड दतिया लोकसभा कॉंग्रेस से आप दावेदारी पेश कर रहे हैं, तो ये कहाँ तक सत्य है?
हाँ, ये दो हज़ार तेईस के विधानसभा निर्वाचन के दौरान भांडर विधानसभा से भी टिकट की दावेदारी की थी, लेकिन टिकट नहीं मिला। इसके बावजूद भी मैंने हमारी पार्टी के अधिकृत प्रत्याशी माननीय फूल सिंह बरैया जी के साथ साथ सेवड़ा विधानसभा एवं दतिया विधानसभा के प्रत्याशियों के लिए पूर्ण लगन और निष्ठा के साथ प्रचार प्रसार किया, जिसका परिणाम ये रहा कि हम दतिया जिले की दो सीटें जीत जीते। और इतना ही नहीं, सेवड़ा विधानसभा भी बहुत नज़दीकी से हम लोग पीछे रह गए। इसके बाद इसके बाद अब चूँकि लोकसभा की तैयारी है तो मैंने विचार किया कि क्यों ना मैं स्थानीय प्रत्या व्यक्ति होने के कारण और कांग्रेस पार्टी में पिछले छः वर्ष से कार्य कर रहे हैं, तो उसको देखते हुए मैंने भी लोकसभा के लिए दावेदारी करने का विचार किया। इसी परिप्रेक्ष्य में मैंने अपना बायोडाटा पार्टी को प्रेषित किया है।
जी, BK_jatav जी, भिंड जिले में आठ विधानसभाएं आती हैं, तो आप एक इंदरगढ़ में रहते हैं, काफ़ी बड़ा लोकसभा क्षेत्र है, तो कैसे आप अपनी रणनीति तय कर पाएंगे?
हाँ जी, ये प्रश्न आपका बहुत अच्छा है, क्योंकि निश्चित ही लोकसभा एक का क्षेत्र बहुत बड़ा होता है और हमारे भिंड दतिया लोकसभा क्षेत्र में आठ विधानसभा सीटें आती हैं, तीन विधानसभा दतिया की हैं, तो दतिया जिले में तो मैं काम कर ही रहा हूँ, सभी कार्यकर्ताओं से जनता से परिचित है। जहाँ तक भिंड विधानसभा, भिंड जिले की पांच विधानसभा का संबंध है, तो मैं चंबल के किनारे चिलोंगा आश्रम से शुरू होकर के हमारे दबोह के पास का जो छान धर्मपुरा गांव है, यहाँ तक आता है और वो इधर बसई तक जाता है। तो इस तरह से क्षेत्र बहुत बड़ा है। लेकिन मैंने दो साल तक जब भिंड ज़िले में रहा हूँ फैमिली कोर्ट जज के रूप में, उस समय से मेरा वहाँ क्षेत्र में आना जाना रहा है। तो मैं चिलौंगा क्षेत्र से से लेकर के गोरमी और आपके गोरमी से लेकर के और इधर यूपी से बॉर्डर जो लगता है आपका जो बगियापुरा तक मेरी व्यक्तिगत संपर्क है काफ़ी लोगों से, क्योंकि 2018 के चुनाव में भी मैं जो है वहाँ मेहगांव चुनाव में कांग्रेस पार्टी का प्रचार करने के लिए गया था, इसलिए उन क्षेत्रों में भी मेरा संपर्क है। गोहद में भी मेरा संपर्क रहा है, इसलिए मैं समझता हूँ कि मैं नया व्यक्ति नहीं हूँ। दो साल तक मैंने लाहौर में भी न्यायाधीश के रूप में सेवाएं की हैं। तो भिंड, लाहार और दतिया के अधिवक्तागण जो एक बुद्धिजीवी वर्ग होता है, उनसे मेरे सतत संपर्क हैं और बहुत सारे लोगों से व्यक्तिगत संबंध भी हैं, चाहे वो अधिवक्ता किसी भी पार्टी में काम करते हों। तो ऐसा मैं समझता हूं कि मुझे ये लोकसभा का यदि टिकट दिया जाता है पार्टी की ओर से, तो पहचान की समस्या पार्टी को नहीं आएगी।
अहम सवाल ये भी बनता है कि ये राजनीति का जो क्षेत्र होता है वो कहीं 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 ना कहीं चतुर लोगों का क्षेत्र रहता है। ये राजनीति में वो लोग कदम रखते हैं जो स, सब प्रकार के साम दंड भेद का उपयोग करके राजनीति में सफलता पाते हैं। आप न्यायाधीश रहे हैं तो आप रा, राजनीति में कैसे आप सफल आप हो पाएंगे?
हाँ, ये ये निश्चित रूप से आपका सवाल मेरे पृष्ठ जीवन की पृष्ठभूमि को देखते हुए बहुत अहम सवाल है कि निश्चित रूप से ये राजनीति में जो है आज के परिवेश में साम दाम दंड भेद का उपयोग करने वाले राजनीतिक बहुत सफल हो रहे हैं। लेकिन हमको इस बात को भी अनदेखा नहीं करना चाहिए कि हमारे भारत की जो राजनीति है, जो आज़ादी का संघर्ष है, आज़ादी का संघर्ष वकीलों ने और शिक्षकों ने शुरू किया था, यानी बुद्धिजीवी वर्ग ने आज़ादी के संघर्ष किया था और उन्होंने लड़ाई लड़ी थी और उन लोगों ने जो राजनीति के जो मानक स्थापित किए हैं, उन मानकों से जो राजनीति आज विफल हो गई है, उसी का परिणाम है कि आज गैर संविधानवादी शक्तियां इस देश में ताकतवर हो रही हैं। यदि बुद्धिजीवी वर्ग और जो छल कपट विहीन राजनीति करने वाले लोग हैं, वो लोग आगे आएंगे तो निश्चित रूप से जो शांतिप्रिय नागरिक हैं और वो मतदाता जो बिना छल कपट की राजनीति को पसंद करते हैं, वो उनका साथ देंगे। इसकी आशा हमको रखना चाहिए। यदि हम लोग जो छल कपट की राजनीति नहीं करते हैं, साम दाम दंड भेद को नहीं अपनाते, सिर्फ संवैधानिक तरीके से जो राजनीति के मानक स्थापित किए, हमारे स्वतंत्रता आंदोलन ने जो आदर्श स्थापित किए हैं, उनको मानने वाले लोग ये सोच करके कि भाई आज हम सफल नहीं हो सकते हैं क्योंकि हम वो काम नहीं कर सकते हैं जो वर्तमान समय के सफल राजनेता करते हैं, तो निश्चित रूप से हमारे देश के प्रजातंत्र के लिए बहुत बड़ा खतरा होगा, क्योंकि वैसे लोग अब ताकत में बढ़ते जा रहे हैं और वो लोग जाकर के आखिरी में उनका लक्ष्य होगा कि इस देश के नागरिकों को उनके बुनियादी मूल अधिकारों से वंचित करके गुलाम बना करके रख लेंगे वो, और हमारे देश का प्रजातंत्र समाप्त हो जाएगा।
बिल्कुल। लोकसभा चुनाव की अपन बात करते हैं तो पिछली बार 2019 में जब चुनाव हुए थे तब आपकी 29 सीटों में से 28 सीटें भारतीय जनता पार्टी को मिली थी, केवल नकुल नाथ की एक सीट मिली थी। तो कैसे आप कल्पना करते हैं?
हाँ जी, ये भी आपका प्रश्न सही है, क्योंकि 2019 में जो है कांग्रेस पार्टी को मात्र एक सीट मिली थी, लेकिन हमारी जो भिंड दतिया जो सीट है ना, वो सीट इतने जितने कम अंतर से मतलब हम हम लोग लूज किए थे, उसको देखते हुए एक तो भिंड की सीट आने की पूरी संभावना है और दूसरा इस बार जो है देश और प्रदेश की जनता इस बात को समझ रही है कि यदि देश की राजनीति में बदलाव नहीं लाया गया तो निश्चित रूप से इस देश के प्रजातंत्र को खतरा है और प्रजातंत्र यदि समाप्त होता है तो संविधान भी समाप्त हो जाएगा और संविधान समाप्त होने से भारत के नागरिकों के जो मूलभूत अधिकार हैं, जो मूलभूत सुविधाएं हैं, मूलभूत जो जीवन के लक्ष्य जो निर्धारित किए गए हैं प्रजातंत्र के माध्यम से, वो समाप्त हो जाएंगे। इसलिए कांग्रेस पार्टी हो या अन्य विपक्षी दल हो, इनको निश्चित रूप से उम्मीद रखना चाहिए कि जनता जो है इस बार समझ रही है और समझदारी के साथ अपना मतदान करेगी। और
गुजर गए, भारतीय जनता पार्टी को लगातार भिंड दतिया की जनता चुन रही है, तो इस बार वो परिवर्तन कर सकती है?
हाँ जी, भिंड दतिया लोकसभा निश्चित रूप से उन्नीस सौ चौरासी पचासी में जब दतिया के महाराज को टिकट मिला था कृष्ण सिंह जूदेव को, तो उन्होंने जीत दर्ज की थी। उसके बाद से कांग्रेस पार्टी भिंड दतिया सीट को हमेशा हारती रही है। लेकिन इसका कारण ये नहीं है कि लोग कांग्रेस को वोट नहीं देते हैं, इसका कारण ये रहा है कि कुंवर साहब जो थे ना, कृष्ण सिंह जूदेव, उनके बाद कांग्रेस पार्टी ने स्थानीय किसी प्रत्याशी को मैदान में नहीं उतारा है। हर बार बाहर के प्रत्याशी आते रहे, इसलिए जनता ने चाहते हुए भी कांग्रेस पार्टी के पक्ष में मत नहीं किया जितना कि करना चाहिए था। इसलिए कांग्रेस पार्टी विगत में पैंतीस साल से चुनाव हार रही है। यदि कांग्रेस पार्टी स्थानीय प्रत्याशी, विशेषकर दतिया जिले के प्रत्याशी को किसी को टिकट दिया जाता है, तो मैं मैं निश्चित रूप से कह सकता हूं कि इस बार भिंड दतिया लोकसभा की जनता यहाँ का इतिहास बदल देगी।
यदि आपको सफलता मिलती है, पार्टी आपको मौका देती है, तो आपका क्या पड़ाव रहेगा?
हाँ, यदि कांग्रेस पार्टी मुझे भिंड दतिया लोकसभा के लिए अधिकृत रूप से प्रत्याशी बनाती है, तो एक तो मैं हमारे जो पार्टी के जितने भी कार्यकर्ता हैं, ब्लॉक स्तर के, जिला स्तर के और ग्रामीण स्तर के मंडलम सेक्टर के सभी कार्यकर्ताओं से संपर्क बना करके उनकी अधिकतम क्षमताओं का उपयोग करके सबसे पहले हम पार्टी को विजयी बनाने का प्रयास करेंगे। और यदि हमको विजयश्री मिलती है पार्टी से, यहाँ से अगर जीतते हैं, तो हम जो आज देश में प्रजातंत्र पर जो संकट है उस संकट को समाप्त करने के लिए हम जो है सड़क से लेकर संसद तक लड़ाई लड़ने का कार्य करेंगे।
ईवीएम का दौर चल रहा है और ईवीएम के दौर में कांग्रेसियों को बड़ा खतरा सम, समझ में आ रहा है, क्या लग रहा है आपको?
हाँ, ये भी बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है। ईवीएम का जो मुद्दा है उस पर सभी दलों ने आपत्ति की है। सवाल ये है, प्रजातंत्र में विश्वास की बात है। जब प्रजातंत्र की व्यवस्था हमारे संविधान ने स्वीकार की है तो यदि एक बार अविश्वास किसी चीज़ पर जनता कर रही है तो उसकी मेरिट और डिमेरिट देखने की आवश्यकता नहीं होना चाहिए। जिन लोगों का दायित्व प्रजातंत्र की रक्षा करने का है, जिसमें कि हमारे भारत का निर्वाचन आयोग भी आता है, तो उनको भी इस बात को देखना चाहिए कि जिस व्यवस्था पर जनता का भरोसा नहीं है और यदि जनता की मांग ये है कि ईवीएम को चुनाव चुनाव से बाहर किया जाए, तो निर्वाचन आयोग की ये का कर्तव्य बन जाता है कि वो ईवीएम की बजाय उसका कोई दूसरा विकल्प, जैसे बैलेट बैलेट मत मतपत्र से चुनाव का विकल्प था, उस पर विचार करना चाहिए। क्योंकि इस देश की असली मालिक जनता है, जिसको भारत की संविधान ने मान्यता दी है कि हम भारत के लोग, तो हम भारत के लोग में भारत की जनता है। यदि भारत की जनता को ये अविश्वास है कि मेरे द्वारा दिया गया वोट किसको जा रहा है, उसका पता नहीं चल रहा है, उसको विश्वास नहीं है, तो फिर जो है वो कितनी भी कीमत चुका क्यों ना चुकाना पड़े, लोकतंत्र की रक्षा के लिए ईवीएम को विदा करना ही चाहिए। इस देश की असली मालिक जनता है, तो जब जनता के दिल में यदि ये शंका है तो उस शंका का समाधान करने का दायित्व न केवल जन सत्ता पक्ष का है, विपक्ष का भी ये दायित्व बनता है कि वो जनता की जो शंका है उसका समाधान करें। और यदि विपक्ष को ये जरूरत पड़े तो ईवीएम के खिलाफ कड़ा संघर्ष करना चाहिए, क्योंकि हमारा लक्ष्य है आखिरी रूप से प्रजातंत्र की रक्षा करना है। यदि प्रजातंत्र खत्म होता है किसी भी कारण से तो उस कारण को बर्दाश्त नहीं किया जाना चाहिए। ऐसा नहीं है, हो सकता है कि अगर आज की परिस्थिति में एक पक्ष सत्ता में बैठा हुआ है और अगर कल दूसरा पक्ष आ सकता है तो फिर वो इससे और अधिक दुरुपयोग करेगा। इसलिए प्रजातंत्र की रक्षा के लिए बहुत जरूरी है कि ऐसी किसी भी संभावना से शंका सम, समा, का समाधान करना चाहिए। यदि समाधान हम नहीं कर पाते जनता का, तो हम ये नहीं कह सकते कि हम दुनिया के बहुत बड़े लोकतंत्र हैं। ये झूठा दम्भ साबित हो जाएगा यदि देखिए, जैसे भाजपा वाले ये कहते हैं राम मंदिर की बात है, भगवान राम हमारे इष्ट देव हैं, हम सभी लोग मानते हैं और इस देश की 90% जनता भगवान राम को मानती है। भगवान राम ने एक व्यक्ति के कहने पर अपनी पत्नी का परित्याग कर दिया था और यहाँ तो जनता जो है, हमारे सोशल मीडिया पे देखिए हज़ारों वीडियो आ रहे हैं, हज़ारों तरफ से मांग आ रही है, इस सब के बावजूद भी उन तथाकथित उन भगवान राम का को अपना आदर्श बनाने वाली पार्टी और वो जो ईवीएम पे बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। तो इसलिए जो है जहाँ प्रजातंत्र में इस तरह की बात आई है तो इस पर निश्चित रूप से सत्ता पक्ष को, निर्वाचन आयोग को और मैं तो कहता हूँ माननीय सर्वोच्च न्यायालय को भी इसमें आगे आकर के प्रजातंत्र की रक्षा करने के लिए अपना मतलब जो है दायित्व को निर्वहन करना चाहिए।
इतना ही, मिलते हैं दूसरी खबर में AapKi Jan Adalat के साथ।